लद्दाख में 26 जवानों से भरी बस नदी में गिर गई। इस हादसे में सेना के सात जवान शहीद हो गए हैं और कई जवान गंभीर रूप से घायल भी बताए जा रहे हैं। हादसे के तुरंत बाद जवानों का रेस्क्यू कर लिया गया था, उन्हें अस्पताल में एडमिट भी करवाया गया, पर उन्हें बचाया नहीं जा सका। यह हादसा थोई से लगभग 25 किलोमीटर दूरी पर हुआ है, जहां सेना की बस श्योक नदी में करीब 50 से 60 फीट गहराई में जाकर गिर गई, जिसमें सेना के सभी जवान घायल हो गए। सभी जवानों को प्रतापपुर के 403 फील्ड अस्पताल पहुंचाया गया था और लेह से सर्जिकल टीमों को प्रतापपुर भेजा गया। हालांकि इनमें से सात जवानों को मृतक घोषित किया जा चुका है। तो लद्दाख में यह बड़ा सड़क हादसा हुआ, जिसमें 26 जवानों से भरी बस नदी में जा गिरी, जिसमें सात जवानों की शहीदी हो गई और 19 जवान गंभीर रूप से घायल बताए जा रहे हैं।